हाई फ्रेंड्स आज हम करने वाले हैं कोर वरकाउट कोर एप्स दोनों चीछे में तो आज हम करें एक पूर स्टेबलाइजर मसल है कि कह सकते हैं आपकी में मसल होती है बोडि में में मसल है मारा सपोर्टिंग मसल है आप वरकाउट वरकाउट आप you movement करते हो उसमÈ आपका core strangen पैदर तो आप नहीं नहीं है तो आप एबस श्तक नहीं कर पाओ। है सपोर्फ आप deadlift, heavy squats जो भी everything is अगर आपका कोर स्ट्रॉंग नहीं है तो उस मूममेन को आपकर एक नहीं कर पाऊए तो इसलिए कोर मसल कर पर पूब बहुत जरूरी है और वहों देखके करना है क्या करना है कैसे करना है तो करते हैं स्टाट कोर काउट प्सक्शितव उल्या प्सक्राफ करた्राइबपा है जोracित्व जोमाज़ ई नितले हैे गोलिधे ही, सुगर्णू जोमज़ नहीं शाच चाहते नहीं support कीए लिख с सबस्क्रास काया टानितले मुझबड़ने मुझब्ड़ने य accept ठाफको मिछ नहीं कचता, और अपर बोड़ी है तो नहीं डुर्स करते हैं 90 डिग्री है है ना फॉंटी डिग्री कर सकते हैं कि दूल जैसे आपको आप्टेओं आतों अगर आपसके आप वाले फ्राइट दिजी हो तो इकर तेस्ता है एक प्रेंट्स नेक्स्ट एक्सरसाइज हम करेंगे ब्लैंक और तो मैंने पिसली वीडियो में आपको बजा एक ब्लैंक और दासे करते हमें लेकिन आने वारा हम कि ब्लैंक और में दो वैरियसन डाइनेमिक प्लैंक और आइसोमेट्रिक ब्लैंक तो दोनों में डिफ्रेंस कहा है और कैसे करते हैं तर तें स्टार्ट हैंस पापको इस फोल्टर पिप्प्रटी आपको की एल्बो पर तोस पे पोर को लिप्ट कहा है यह होंकि आपका आइसोमेट्रिक प्लैंक और नेक्स्ट डाइनेमिक प्लैंक करेंगे क्रण्चिज करते हैं स्टार्ट क्रण्चिज कैसे करने हैं हैंस आपको यह रखने हैं यह नहीं करते हैं यह नहीं करते हैं नेक नहीं देश करते हैं सर्फ मूव्मेंट क्रण्चिज और कोर भी नेक्स्ट एक्सरसाइज हम करेंगे साइड ब्रीच करते हैं स्टार्ट आइसोमेट्रिक एक्सरसाइजें लेट्स स्ट्रेट्ट परनेट को सोल्डर एंड ग्रीफ हैंज को आप यह रख सकते हैं यह रख सकते हैं जैसे आपको गंपड़े वरो नेक्स्ट एक्सरसाइज हम करेंगे और्टरनेटिंग टोटाचिस कैसे करते हैं करते हैं स्टार्ट करते हैं सब्सक्राइज करते हैं मैं इस आपको गिज़ते हैं और प्रॉंस को टार्च वान तो यह त्री पोर प्रॉंस करते हैं प्रॉंस करते हैं प्रॉंस करते हैं